नमस्का दोस्तों, अब भी आप चैनल उपर देख रहे हैं कि एक राइसेल में जो घटना हुई है कि एक आदिवासी ने दो रक्ष कायर दिये थे सागौन के, जिसकी वनिभाग के दोरा कीमत आकी गई है एक करोड़ बीस लाग, मातर दो रक्षों की कीमत एक करोड़ बीस ल हो सकती है, और उस आदिवासी के उपर यहाँ जुर्बाना किया गया है कि 32 वर्ष का एक आदिवासी है, उसको एक क्रोड़ बीस लाग भरना है, मैं बिलकुल तहदिल से धन्यवाद करता हूँ वनिभाग का कि आपने ऐसा कदम उठा है, और मैं यह चाहता हूँ कि यदि उसके उपर अगर आपने लगा भी दिया आरूप सिद्ध भी कर दिये और उसके उपर आपने जो भी फाइन करना था कर भी दिये। और अपरत्यक्ष लाभों को भी कैलकुलेट किया गया है, उसके आधार पर ही जुर्माने की रकम तै की गई है। तो मैं चाहता हूँ कि वन विभाग को मैं यहां से अपने 20 वरक्ष देना चाहता हूँ। एक वरक्ष की कीमत हुई 50 लाग तो 20 वरक्ष की कीमत हुई 10 करोड रुपए। और मेरा निवेदन यह है कि उस 10 करोड में से उस गरीब आदिवासी युवा जो 30 वर्स का है, उसका 1 करोड 20 लाग का जो आपके दारा फाइंड किया गया है, वह माप कर दिया जाए। और बाकी का जितना भी बचरा है 8 करोड रुपए। मैं बोल रहा हूँ कि गरीब जन्ता के लिए बाढ़ दिया जाए, वह पैसा मुझे एक भी निचाहिए। मैं यह सब कुछ व्रक्ष आप लोगों के हवाले करना चाहता हूँ, जिसकी कीमत आज आप करोड रुपए बता रहे हैं। मैं सभी जितने लोग तक मेरा वीडियो जा रहा है, मैं आपसे निवेदन करता हूँ, कि क्या आज कुरोणा में व्यक्ति जैसे तैसे जी रहा है, एक करोड बीस लाग दो पेड़ के, क्या यह सही है, अगर यह सही है, तो मैं इनके इस फरमान का स्वागत करते हुए, अप आप दे रहे हैं, आप ले जाईए, और इस में से उसको जो आपकी कीमत बताई जा रही है, उस कीमत के आधार पर आप इसको बाजार में बेज दीजिए, और उस में से वो जो एक करोड बीस लाग रुपा हैगा, वहाँ उस आदिवासी युवा को आप दे दीजिए, और नियाय कीजिए आदिवासी समाज के लोगों के साथ, दाजे सर्याम, बैतूल, मद्यपदेश